समनोली बाइपास पर रही के पास तित जुग्यों में रात दस बजे के करीब भयंकर आग लग गई आग इतनी भयंकर थी कि कुछ मेनटों में फैल गई हालांकि गरीमत यह रही कि इन जुग्यों के अंदर कोई भी प्रवासी नहीं था यह जुग्यां पहले काफी समय से खाली कर दी गई थी गंगोट पंचायत के उप्रधान सौर पराशर ने आग लगने की सूचना फाइर ब्रिगेड को दी जिसके बाद आनन पानन में फाइर ब्रिगेड की गाड़ियां वहाँ पर पहुंच ची और फाइर ब्रिगेड कर्मियों ने आग भुज जाई पताते चले अगर आग पर काबू ना पाया जाता तो लाखो रुपए का नुक्सान हो सकता था क्योंकि जिस थान पर आग लगी थी उसके साथ सटे भवनों में आग लग जाती तो यह आग बुरी तरह से फैल सकती थी जिससे जानमाल के साथ लाखो की संपत्ती का नुक्सान हो सकता था फायर ब्रिगेड पोस्ट इंशार्ड शंकरदास ने बताया कि गंगोड पंशायत के उप्रधान की सूचना पर फायर ब्रिगेड की गाड़ी मौके पर पहुंट शी राग की घटना में दो जुगियां जलकर राख हो गई मौके पर जाके फिर दो जुनी नहीं आग लगी थी लगवट पांच हजार के आसपास नुक्सान हुआ है और वीच लाग के आसपास बचाई गई है कि अचिए उसकष्ण है ने उसका सब्सक्राइब आजगे है आप सब्सक्राइब दूबुआ रहा है आमन शर्मा के रेपाउट आमन शर्मा के रेपाउट आमन शर्मा के रेपाउट आमन शर्मा के रेपाउट